Hey guys, welcome back. आज मैं आपसे एक super effective diet plan share करने वाली हूँ। ये high protein low carb diet भी आप इसे बोल सकते हैं। इसे आपको 10 दिन फॉलो करना है। 10 दिन में आपको नोटिसेबल इंच लॉस और weightloss देखने को मिलेगा। गाइस, ये बहुत ही इजी diet plan है, इसे सब कोई फॉलो कर सकते हैं। जो लोग वर्किंग हैं, खाना बनाने का टाइम नहीं है, वो इसे आसानी से फॉलो कर सकते हैं। बहुत ही कम कुकिंग वाला डाइट है, वो भी डिलीशियस रेसिपीज़ के साथ। अगर आप इसे दिखाए गए तरीके से फॉलो करेंगे बिना चीटिंग किए तो रिजल्ट गारंटीड है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाइए हर लेटेस्ट वीडियोस का अपडेट सबसे पहले मिलने के लिए। सुबह उठ के सबसे पहले आपको लेना है तीन सोक्ड आलमंड्स, साथ में एक कप गर्म पानी। बादाम को जो पानी में सोक करेंगे उसे गर्म करके ले लें। नेक्स्ट ब्रेकफास्ट। ब्रेकफास्ट में आप दो फुल बॉइल्ड एग्स लेना है, साथ में एक एप्पल लेना है। जो लोग अंडे नहीं खाते हैं वो एक एप्पल साथ में एक कप स्प्राउटेड ब्लैक चिकपीस ले सकते हो, ये हंड्रेड ग्राम का है, या फिर बॉईल किया हुआ चिकपीस भी आप ले सकते हो। तो ये देखो ब्रेकफास्ट कितना ईजी हुआ ना। ब्रेकफास्ट के तीस मिनट बाद एक कप ग्रीन टी लेना है। नेक्स्ट ब्रेकफास्ट के दो घंटे बाद या फिर मिड मॉर्निंग में आपको सिंपल एक खीरा लेना है। नेक्स्ट लंच। लंच बहुत ही सिंपल है, बस पंद्रह से बीस मिनट में ये पूरा लंच प्लेट बन के तैयार हो जाएगा। और ये पंद्रह बीस मिनट ही आपको कुकिंग करना है पूरा दिन में। सबसे पहले मैं बना रही हूँ कैरेट और पोटैटो फ्राई। तो इसके लिए मैं थोड़ा सा ऑयल डाल दी हूँ, वन टीस्पून के जैसा। ये जो वेजीज है ये दो पर्सन के लिए है, इसलिए इतना। आप अपने लिए बना रहे हो तो ऑयल का क्वांटिटी आधा कर दो। और इसमें थोड़ा सा कालौंजी डाल दिया, एक सेकंड के लिए भून ली उसको, एक दो सेकंड के लिए बस। फिर इसमें मैं चॉप किया हुआ कैरेट डाल दिया। यहाँ पे ऑरेंज और रेड कैरेट मिला हुआ है, मैं मिला के डाली हूँ थोड़ा कलरफुल बनाने के लिए। और इसमें थोड़ा सा नमक और हल्दी पाउडर डाल दूँगी, थोड़ी देर भून लूँगी दो तीन मिनट के लिए। कैरेट को ज़्यादा भूनना नहीं है। फिर मैं इसमें पोटैटो डाल दिया। आलू आप यूज़ कर सकते हो डाइट में, डेली मत लीजिए, कभी कभार ले सकते हो। आलू को मैं यहाँ पे उबाल के पानी फेंक के फिर इसमें डाली हूँ। मतलब आलू आधे से ज़्यादा बॉयल है और आलू का जो पानी है बॉयल किया हुआ उसको फेंक देना है और इसको ढक के दो तीन मिनट लो फ्लेम पे रखना है। तब तक मैं यहाँ पे दाल बना लूँगी। और दाल के लिए मैं यहाँ पे येलो मूंग दाल यूज़ की हूँ। हंड्रेड ग्राम मूंग दाल को सोख करके अच्छे से वॉश करके फिर इसमें डाल दिया और इसमें ढेर सारा ग्रीन पीस डाल दिया, थोड़ा सा Himalayan pink salt और हल्दी पाउडर डाल के इसको सीटी लगा दूँगी। और ये देखिए जब तक वो सीटी लगता है ये भी तैयार हो गया है। तो इसमें मैं थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, धनिया पत्ता डाल दिया। आप चाहो तो ग्रीन चिलीज़ भी डाल सकती हो। ये बिल्कुल तैयार है, इसको ढक के अलग रख दीजिए। दाल भी सीटी लग चुका है, दो सीटी लगाने से दाल बन जाएगा, बस उसको तड़का लगाना है। और ये है Oats का चीला। Oats का चीला का रेसिपी मैं आपसे बहुत बार शेयर कर चुकी हूँ, तो इसलिए इस वीडियोज़ में नहीं दिखाई हूँ।
और ये देखिए मैं दाल का तड़का लगा रही हूँ। बस हाफ़ टी स्पून ऑयल में जीरा, तेज़पत्ता और सूखी लाल मिर्च को थोड़ी देर भून लूँगी। उसमें आधा चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक डाल के दो तीन मिनट भून लूँगी, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। फिर इसमें दाल डाल देना है बॉईल किया हुआ। ये जब उबाल आएगा ये रेडी है। इसमें धनिया पत्ता डालें और इसको उतार दें। गाइज़ ये दाल और भाजी दोनों का ही फ्लेवर अलग अलग है, आपको बहुत ही पसंद आने वाला है, तो आप इसे ट्राई ज़रूर करो। हमेशा ज़्यादा तेल मसाला डालने से ही अच्छा सब्ज़ी या फिर दाल बनेगा ऐसा कुछ नहीं है। आप तेल मसाला कम डाल के भी सही तरीके से अगर आप खाना बनाओगे तो उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट और फ्लेवरफुल खाना बनता है और अपना वज़न भी आप घटा पाओगे। साथ में आप जितना कम तेल मसाला वाला खाना खाओगे उतना आपका स्किन भी ग्लोइंग और क्लियर बनेगा। इसके साथ लेना है एक फुल बॉयल्ड एग और ये रहा complete high protein lunch plate. अगर आप अंडे नहीं खाते हो तो आप ये भाजी में दो तीन पनीर का पीसेस ऐड कर सकती हो। Oats चीला ले सकते हैं, बर्ले चीला ले सकते हैं या फिर एक से दो मल्टीग्रेन रोटी ले सकते हैं अपने हिसाब से। आप चाहो तो मेरे INSTAGRAM पेज को भी फॉलो कर सकते हो, वहाँ पे भी मैं छोटी छोटी हेल्दी रेसिपीज़ का वीडियोस डालती रहती हूँ। नेक्स्ट इवनिंग स्नैक में आप तीन से चार आलमंड्स एंड वॉलनट्स ले सकते हैं, साथ में एक गाजर ले सकते हैं या फिर आप सिंपल एक गाजर भी ले सकते हैं। साथ में एक कप अजवाइन टी ले। अजवाइन टी को बनाने के लिए वन फोर्थ टी स्पून अजवाइन डेढ़ सौ एम एल पानी में उबाले, दो मिनट छाने और ये चाय रेडी है। And the last meal dinner बहुत ही सिंपल करना है, सात से साढ़े सात बजे के बीच में कंप्लीट करें और डिनर में सिंपल दो बॉयल्ड एग वाइट्स ले या फिर एक बोल राइप पपाया ले, कोई भी सॉल्ट ना ले। नेक्स्ट बेड टाइम में सिंपल एक कप गर्म पानी ले, पूरा दिन तीन से चार लीटर पानी ज़रूर पिए और सात से आठ घंटा अपना नींद पूरी करें। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई। कोई भी सवाल हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए हेल्दी खाए और स्वस्थ रहे।